हेलो दोस्तों, मैं DINESH CHOUDHARY लेकर आया हूं एक नया यूट्यूब चैनल। इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम लोग mppsc के सभी विषयों की तैयारी करेंगे। एक एक विषय उठा करके सभी विषयों की लेक्चर वाइज तैयारी इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से निःशुल्क मैं आप लोगों को करवाऊंगा। इस यूट्यूब चैनल को शुरू करने का मूल उद्देश्य कॉन्सेप्ट के साथ साथ फैक्चुअल डाटा को ट्रिक के माध्यम से याद कराना और जो परीक्षा के पैटर्न में बदलाव आते जा रहे हैं उस पैटर्न को समझाकर समझकर फैक्चुअल डाटा को आप तक पहुंचाना इस चैनल का मूल उद्देश्य रहेगा। आइए शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले आपको मूल उद्देश्य बताता हूं कि इस YouTube channel को शुरू करने का मूल उद्देश्य क्या रहा। आ, सुरेश पटेल आ, जो मेरे मार्गदर्शक रहे हैं, वर्तमान में इस संसार में नहीं हैं, लेकिन उनका एक स्वप्न था कि हम सभी बच्चों को निःशुल्क पढ़ाई करवाएं, जो उनके बाद उनका शिष्य होने के नाते मैं आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं। यही वो शख्सियत हैं जिनकी वजह से मैं आज इस प्लेटफॉर्म पर आपके सामने बोल पा रहा हूं। शुरू करते हैं इस क्लास को। मैं अपना परिचय दे दूं, मेरा नाम DINESH CHOUDHARY है और मैं 2013 की mppsc से सिलेक्ट होकर वाणिज्य कर निरीक्षक के पद पर पदस्थ हूं। किसी भी कार्य को शुरू करने से पहले गणेश जी का नाम लेते हैं, तो आइए गणेश जी का नाम लेकर इस क्लास को शुरू करते हैं। श्री गणेशाय नमः। इस क्लास में वर्तमान में हम मेरे टीचर के फेवरेट सब्जेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन पर फोकस करेंगे। सबसे पहले हम कॉन्स्टिट्यूशन को लेक्चर वाइज टुकड़ों में तोड़ करके पूरा सब्जेक्ट पढ़ेंगे और इस लेक्चर के माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं कॉन्स्टिट्यूशन को पूरी तरह कवर करने की कोशिश करूंगा, एक भी फैक्ट ना छूटे। इससे रिलेटेड आपके पास परीक्षा में जो कुछ आए उसे आप फोकस कर पाएँ। 2023 की mppsc हमारा मूल टारगेट होगी। संविधान का जो सिलेबस हमारे सिलेबस में दिया हुआ है उसको हम पूरा कवर करेंगे, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे यहाँ से। आज का ये जो लेक्चर है इसका उद्देश्य क्या होगा? इसका मूल उद्देश्य है कि हम आज इस लेक्चर में कवर करेंगे कि संविधान का क्या कॉन्सेप्ट होता है, संविधान होता क्या है ये समझेंगे। Savidhan ki avdharna का विकास कैसे और कब कब हुआ, संविधान का किसी नागरिक के लिए या स्टूडेंट के लिए या देश के लिए क्या महत्व होता है, संविधान कितने प्रकार का होता है और संविधान का विश्व में स्वरूप कैसा है, विश्व के देशों में संविधान कैसा है, वहाँ संविधान के क्या नाम हैं, उन देशों में संविधान कब कब लागू हुआ, कब कब बना, ये सब बातों की चर्चा इस वीडियो लेक्चर में आपके साथ होगी।
आइए शुरू करते हैं। परीक्षा से रिलेटेड सारे फैक्ट मैं कवर करने की कोशिश करूंगा, लेकिन आज के वीडियो में हम थोड़ा कॉन्सेप्ट के साथ फैक्ट को कवर करेंगे। आइए सबसे पहले शुरू करते हैं संविधान शब्द को समझना। संविधान है क्या? सबसे पहला प्रश्न उठता है जहन में कि संविधान क्या होता है। मैंने इसे स और विधान दो शब्दों में तोड़ दिया है, आप तो को अच्छे से समझा पाऊं इसलिए। विधान शब्द हिंदी भाषा का एक सामान्य शब्द है, लेकिन थोड़ा कठिन है, इसलिए मैं इसके स्थान पर एक पर्यायवाची शब्द कानून यूज कर लेता हूं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। कानून भी थोड़ा कठिन शब्द है, लेकिन कानून की आम भाषा में परिभाषा दी जा सकती है, समझाया जा सकता है कानून क्या होता है। तो कानून नियमों का वह समूह होता है जिससे किसी कार्य का संचालन किया जाता है, अर्थात कानून होता है नियमों का समूह। अब इस स शब्द पे फोकस करते हैं। स शब्द लगाया गया है यहाँ सर्वश्रेष्ठ को प्रदर्शित करने के लिए, अर्थात स सर्वश्रेष्ठ के स्थान पर लिखा गया है। अब हम इन दोनों शब्दों को जोड़ देते हैं। सर्वश्रेष्ठ नियमों का समूह जिससे किसी देश, किसी राज्य की व्यवस्था का संचालन होता है, उसे हम संविधान कहते हैं। अर्थात संविधान की एक सामान्य समझ, सामान्य परिभाषा, सामान्य अर्थ क्या हुआ? संविधान वह नियमों का समूह है या संविधान उन आधारभूत नियमों का समूह है जिससे किसी राज्य की, जिससे किसी देश की व्यवस्था का संचालन होता है, व्यवस्था बनाई जाती है और उसके बाद उस देश का संचालन किया जाता है, वह संविधान कहलाता है। परिभाषिक रूप से देखें तो इसका परिभाषा होगा उन नियम, उन मौलिक नियमों का समूह जिससे किसी राज्य का संचालन होता है, व्यवस्था बनाई जाती है, उसे हम संविधान कहते हैं। किसी राज्य की व्यवस्था के संचालन के लिए निर्मित मूलभूत कानूनों के समूह को हम संविधान कहते हैं। अर्थात संविधान भी एक कानून है, लेकिन ये कानूनों से बढ़कर है क्योंकि इसमें स शब्द लगा हुआ है, अर्थात ये सभी कानूनों में सर्वश्रेष्ठ को शो करता है, प्रदर्शित करता है। अर्थात देश में जो कानून बनाए जाएंगे वो संविधान के अंतर्गत रहकर बनाए जाएंगे, इसमें इसकी बातों का पालन करते हुए बनाए जाएंगे। अर्थात संविधान क्या हुआ? संविधान एक नियमों का समूह, नियमावली हुआ, एक किताब के रूप में उन नियमों का समूह हुआ जो किसी देश में व्यवस्था बनाने के लिए, व्यवस्था को चलाने के लिए बनाए जाते हैं, संविधान कहलाता है। इसका अर्थ मुझे लग रहा है आपको क्लियर होगा। भारत के संविधान की बुक का एक फोटो लगा रखा है, यहाँ लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। आगे इस शब्द की चर्चा करेंगे हम लोग। आगे बढ़ते हैं। आप सब लोगों को क्लियर हुआ होगा कि संविधान शब्द का अर्थ क्या है। अब हम समझते हैं कि किसी देश के लिए संविधान क्यों जरूरी होता है, या फिर इसकी जो अवधारणा है संविधान की वो कैसे बनी, कहाँ से बनी, किस प्रक्रिया का पालन करते हुए बनी।
एक बहुत सामान्य सी बात है, जब पृथ्वी का निर्माण हुआ तो उसमें सबसे पहले एक मनुष्य या व्यक्ति आया होगा। जब एक व्यक्ति रहा होगा तो किसी व्यवस्था की जरूरत नहीं रही होगी, लेकिन धीरे-धीरे जब मनुष्यों की, व्यक्तियों की संख्या बढ़ती गई होगी तो उनसे एक समूह बना होगा। अब समूह में आपस में जो लोग रहते होंगे उनके हितों में कुछ न कुछ टकराव रहा होगा, इसलिए उन लोगों ने आपस में कुछ सरल से नियम बनाए, कुछ संबंध बनाए और उसी से एक नई चीज का निर्माण हुआ जिसे हमने बाद में समाज का नाम दे दिया। अर्थात समाज क्या होता है? व्यक्तियों का समूह जो कुछ निश्चित नियमों के आधार पर जुड़ा हुआ हो, संचालित हो रहा हो। जब इसका और ज्यादा विकास हुआ तो जब समाज के साथ एक भौगोलिक इकाई जुड़ी, भौगोलिक इकाई पर रहने वाले लोग जुड़ गए, तो उससे एक नई यूनिट बनी या एक नई इकाई बनी जिसे हमने राज्य के नाम से जाना है। राज्य जो है वो संप्रभुता का द्योतक होता है, राज्य संप्रभुता को प्रदर्शित करता है। इस संप्रभुता का अर्थ होता है कि राज्य अपने आंतरिक और बाह्य निर्णय लेने की स्वतंत्रता रखे। इस शब्द को अभी हम और आगे समझेंगे जब संविधान की विशेषताएं पढ़ेंगे। व्यक्ति का मूल भाव होता है स्वतंत्रता। कोई भी व्यक्ति सबसे पहले जो चाहता है, जो इच्छा रखता है, वो स्वतंत्रता होती है। तो व्यक्ति की स्वतंत्रता और राज्य की संप्रभुता में जब, अ, आपस में समस्याएं पैदा होने लगी, संघर्ष पैदा होने लगा, व्यक्ति स्वतंत्रता चाहता था और राज्य संप्रभुता चाहता था, तो व्यक्ति की स्वतंत्रता और राज्य की संप्रभुता के इस संघर्ष को रोकने के लिए उस तात्कालिक परिस्थिति के लोगों ने राज्य कैसे चले और व्यक्ति के क्या अधिकार हों, व्यक्ति की क्या स्वतंत्रता हो, इनको नियम के रूप में लिख दिया या नियम के रूप में बना दिया। कहीं पे ये लिखे हुए थे, कहीं पे ये अलिखित थे। तो जब इस संघर्ष को रोकने के लिए हमने कुछ नियम बना दिए कि राज्य के क्या अधिकार होंगे, राज्य कैसा होगा, राज्य की संरचना कैसी होगी, राज्य का स्वरूप कैसा होगा, व्यक्ति के क्या अधिकार होंगे, व्यक्ति का क्या कर्तव्य होगा, तो इनसे बने हुए जो नियम थे उन सब का समूह ही अंततः संविधान के रूप में परिणित हो गया या वही बाद में संविधान कहलाने लगा। इस प्रकार जब से मानव आया, धीरे धीरे विकास के विभिन्न चरणों को पार करके व्यक्ति से लेकर समाज और समाज से लेकर राज्य और राज्य से लेकर संविधान तक की ये घटना या ये विकास के विभिन्न क्रम घटित हुए।
अर्थात संविधान व्यक्ति ने बनाया, व्यक्ति ने राज्य की शक्तियों पर नियंत्रण हेतु संविधान बनाया। यह ऐसे लिखित नियम है जिससे राज्य का संचालन होता है। एक बहुत सामान्य सी परिभाषा है कि संविधान क्या है, नियमों का समूह जिससे राज्य संचालित होता है। समाज में यह सामाजिक संघर्ष को रोकने के लिए बनाया गया था। बहुत सामान्य सा कॉन्सेप्ट है कि संविधान का विकास किस कारण से हुआ। ये विश्व के सभी देशों में पाया जाता है। सभी देशों ने इसको बनाया, सभी राज्यों ने इसको बनाया। किसी पे, किसी देश में लिखित रूप में था, किसी देश में अलिखित रूप में था, लेकिन कॉन्सेप्ट वही था कि राज्य कैसा होगा, उसका संचालन किस प्रक्रिया से होगा, ये सब बताने वाली इकाई को संविधान कहा जाने लगा। और आगे बढ़ते हैं। अब हमने समझा कि संविधान शब्द का क्या अर्थ होता है और संविधान बना क्यों या किस तरीके से बना। अब हम नए पॉइंट पे आते हैं कि Savidhan kya batata he। संविधान अगर किसी राज्य का है तो उस राज्य में वो क्या चीजें बताएगा। और ये किसी एक देश की बात नहीं है, एक राज्य की बात नहीं है, ये पूरी दुनिया में जहां भी संविधान होगा वहां सेम पैटर्न को फॉलो करेगा, वहां वो उस देश के लिए सेम काम करेगा, एक ही महत्व रखेगा। संविधान देश के लिए बताता है कि राज्य की संरचना कैसी होगी, उसका राज्य जो है वो लोकतंत्रात्मक होगा या राजतंत्रात्मक होगा। लोकतंत्र और राजतंत्र, इन शब्दों की हम आगे चर्चा करेंगे। जब संविधान की विशेषताओं पे आएंगे तो इनको पारिभाषिक रूप में हम डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन अभी केवल विशेषता के रूप में पढ़ लेते हैं कि संविधान क्या बताता है। तो सबसे महत्वपूर्ण काम जो संविधान करता है वो है कि संविधान राज्य की संरचना कैसी होगी ये बताता है। राज्य लोकतंत्रात्मक होगा, राज्यतंत्रात्मक होगा या किसी और अन्य स्वरूप में होगा। और क्या करता है हमारा संविधान? संविधान सरकार की संरचना बताता है कि जब राज्य बन चुका है तो राज्य को चलाने के लिए जो सरकार बनाई जाएगी उसकी संरचना कैसी होगी। राज्य की संरचना या तो संसदात्मक हो सकती है या अध्यक्षात्मक हो सकती है। संसदात्मक शासन व्यवस्था क्या होती है? जब किसी राज्य को चलाने के लिए बहुत से लोग जिम्मेदार हों, जैसे भारत में, भारत में एक मंत्रिमंडल होता है और साथ में प्रधानमंत्री होता है जो मंत्रिमंडल का प्रमुख है, लेकिन ये सब लोग मिल करके राज्य को चलाते हैं, तो इस स्वरूप को हम संसदात्मक स्वरूप कहते हैं। अमेरिका, जहां एक व्यक्ति, अमेरिका का राष्ट्रपति, जो उस पूरे देश की व्यवस्था को चलाने के लिए पूर्णतः जिम्मेदार है, उस व्यवस्था को हम अध्यक्षात्मक कहते हैं। तो राज्य की जो स्व-, आ, सरकार का जो स्वरूप होता है वो सामान्यतः संसदात्मक होता है या संसदात्मक स्वरूप होता है या फिर अध्यक्षात्मक स्वरूप होता है। तो इस बात का निर्धारण भी कौन करता है? उस देश का संविधान। अभी तक संविधान दो चीजों का निर्धारण करने लगा, राज्य की संरचना कैसी होगी या राज्य कैसा होगा और सरकार कैसी होगी उस राज्य की। और आगे बढ़ते हैं, उस देश में या उस राज्य में शासन के अंग कौन-कौन से होंगे? विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। और इन अंगों के संरचना कैसी होगी? जैसे हमारे देश में न्यायपालिका एकीकृत है, अन्य देशों में कुछ और स्वरूप में हो सकती हैं, इनकी आगे चर्चा करेंगे, लेकिन अभी विशेषता के रूप में समझते हैं कि संविधान बताता है कि किसी देश में शासन के अंग कौन-कौन से होंगे, उनकी संरचना कैसी होगी, उनके कार्य क्या होंगे और उनके अधिकार क्या होंगे। और जब इन तीनों अंगों में कोई टकराव होगा तब स्थिति कैसी होगी, क्या निर्णय लिया जाना चाहिए, ये सब बताने का काम करता है संविधान। और क्या करता है संविधान? संविधान उस देश के नागरिकों की स्वतंत्रता और उनके अधिकारों को बताता है कि इस देश के नागरिक कौन होंगे, उनके क्या अधिकार होंगे और राज्य उन पर कहाँ तक नियंत्रण स्थापित कर सकता है, ये सारी बातें भी संविधान बताता है। और क्या करता है संविधान? संविधान शासन और व्यक्ति के बीच जब संघर्ष होता है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता और राज्य के अधिकार जब आमने-सामने हो तो किन बातों का पालन किया जाए, किन नियमों का पालन किया जाए और अंततः क्या निर्णय लिया जाए, ये बात या इस बात का निर्धारण करने का काम या इसमें संतुलन बनाने का काम भी कौन करता है? संविधान करता है। और इस संतुलन के लिए जो मौलिक सिद्धांत होते हैं वो मौलिक सिद्धांत भी बताता है उस देश का संविधान। इस प्रकार हमने देखा कि संविधान क्या करता है। संविधान जिस भी देश का हो उस देश के लिए सामान्यतः राज्य की संरचना या देश की संरचना कैसी होगी, उसकी सरकार की संरचना कैसी होगी, सरकार के अंग कौन-कौन से होंगे, उन अंगों के बीच कैसे संतुलन स्थापित होगा और व्यक्ति के क्या अधिकार होंगे, राज्य और व्यक्ति के बीच संतुलन कैसे बनेगा, इन सब बातों का निर्धारण करने का काम करता है संविधान। और यही इसका महत्व है, यही इसका कार्य है कि संविधान इन सब बातों का निर्धारण करता है। आगे हम इन सब पे और चर्चा करेंगे जब संविधान के विभिन्न भाग पढ़ेंगे, लेकिन अभी फौरी तौर पर संविधान करता क्या है इस बात को समझ लें। आगे चलते हैं। संविधान विश्व में अनेक प्रकार का होता है, अनेक प्रकार के संविधान पाए जाते हैं। सबसे पहले हम संविधान को राज्य की उत्पत्ति के आधार पर समझ सकते हैं। राज्य की उत्पत्ति के आधार पर संविधान दो प्रकार का होता है। पहला होता है विकसित संविधान और दूसरा होता है निर्मित संविधान।
विकसित संविधान क्या होता है? वह संविधान जो किसी व्यक्ति ने, किसी समूह ने बैठकर लिखा नहीं है, धीरे धीरे उस राज्य में अपने आप विकसित हो गया है व्यवस्था के कारण, या वह व्यवस्था जो धीरे धीरे क्रमबद्ध तरीके से विकसित हुई, ऐसे संविधान को हम विकसित संविधान कहते हैं। और अगर किसी देश में संविधान किसी लोगों के समूह या किसी व्यक्ति के समूह या व्यक्तियों द्वारा बैठकर लिखा जाए तो उसे कहते हैं निर्मित संविधान। ऐसे दो प्रकार के संविधान होते हैं। विकसित संविधान का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है ब्रिटेन, क्योंकि ब्रिटेन में कोई संविधान लिखा नहीं गया, बनाया नहीं गया, वहाँ परंपराओं से जो चलते आ रहा था उसी से अंततः एक व्यवस्था बन गई और उसी को संविधान के रूप में स्वीकार कर लिया गया और ब्रिटेन का संविधान एक विकसित संविधान है। इस दुनिया में पहली बार अगर किसी ने संविधान बनाया तो वह देश ब्रिटेन माना जाता है। ब्रिटेन ने पहली बार राज्य के लिए नियम बनाए थे, इसलिए ब्रिटेन का संविधान प्रथम संविधान है। लेकिन क्योंकि यह संविधान लिखित नहीं है, इसलिए कुछ लोग इस बात को इस बात से सहमत नहीं हैं। निर्मित संविधान अमेरिका राज्य का है, भारत राज्य का है। भारत में संविधान सभा द्वारा एक संविधान बनाया गया जिसे हम लिखित संविधान कहते हैं। अभी आगे इसके बारे में और पढ़ेंगे। दूसरे प्रकार से इसका वर्गीकरण भी किया जा सकता है प्रथा परंपराओं के आधार पर। संविधान के दो भाग होते हैं। संविधान के दो भाग हैं प्रथा परंपराओं के आधार पर, लिखित संविधान और अलिखित संविधान। तो लिखित संविधान क्या होता है? लिखित संविधान वह होता है जो किसी व्यक्तियों के समूह या किसी प्रतिनिधि सभा द्वारा बैठ करके लिखा गया हो। इसके उदाहरण क्या होंगे? वही अमेरिका का संविधान, चीन का संविधान, ऑस्ट्रेलिया का संविधान, ये इसके उदाहरण हैं, ये इसके संविधान के उदाहरण हैं। और अलिखित संविधान के उदाहरण क्या है? सामान्यतः अलिखित संविधान के उदाहरण में लोगों को केवल एक उदाहरण याद आता है, ब्रिटेन। लेकिन इससे आगे भी बहुत सारे देश ऐसे हैं जिनका लिखित में संविधान नहीं, नहीं है। अलिखित संविधान का बेस्ट उदाहरण कनाडा हो सकता है, इजराइल हो सकता है, न्यूजीलैंड हो सकता है, स्वीडन हो सकता है, और एक बेस्ट उदाहरण ब्रिटेन तो है ही, यूनाइटेड किंगडम। ये सब उदाहरण हैं अलिखित संविधान के। तो कभी एग्जाम में प्रश्न आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा संविधान लिखित है, तो हम ऑप्शन अब आसानी से लगा सकते हैं। एग्जाम में प्रश्न आता है कि कौन सा संविधान अलिखित है, हम अब आसानी से प्रश्न का आंसर कर सकते हैं। ये भी पॉइंट्स बन सकते हैं कि कौन सा संविधान निर्मित है या कौन सा संविधान लिखित है, अब आप आसानी से इसका आंसर कर पाएंगे। संविधान का और प्रकार से वर्गीकरण किया जा सकता है। एक प्रसिद्ध प्रशासन अधिकारी इसका वर्गीकरण करते हैं परिवर्तनशीलता के आधार पर।
परिवर्तनशीलता के आधार पर संविधान दो प्रकार के होते हैं, कठोर संविधान या लचीला संविधान। इसे दूसरे शब्दों में कहूं तो परिवर्तनशील संविधान और अपरिवर्तनशील संविधान। कठोर संविधान को अपरिवर्तनशील संविधान भी कहा जाता है। अपरिवर्तनशील संविधान क्या होता है? तो वह संविधान जो एक बार बन जाने के बाद बाद में जिसे परिवर्तित नहीं किया जा सकता, वह संविधान जिसमें परिवर्तन नाम मात्र का हो या परिवर्तन करना अत्यधिक कठिन हो, बहुत कठिन प्रक्रिया के माध्यम से परिवर्तन हो, तो ऐसे संविधान को हम कठोर संविधान या अपरिवर्तनशील संविधान कहते हैं। दूसरा प्रकार का संविधान लचीला, ऐसा संविधान जिसके बनने के बाद एक सामान्य प्रक्रिया का पालन करके आसानी से जिसमें संशोधन किया जा सकता है, परिवर्तन किया जा सकता है, तो जिस संविधान में संशोधन आसानी से किया जा सके उसे हम कहते हैं परिवर्तनशील या लचीला संविधान। इसके उदाहरण भी याद रखेंगे आप लोग। कठोर संविधान का बेस्ट उदाहरण है अमेरिका। अमेरिका ने अपने लिए एक बहुत छोटा सा संविधान बना रखा है और सामान्यतः जब से ये विकसित हुआ है तब से आज तक इसमें ना के मा, ना मात्र के संविधान संशोधन हुए हैं। ऐसे ही फ्रांस का संविधान भी कठोर संविधान की श्रेणी में आता है और ऑस्ट्रेलिया का संविधान भी कठोर संविधान की श्रेणी में आता है, जबकि हमारे देश का संविधान भारत, ब्रिटेन का संविधान, ऐसे संविधान जो हैं वो लचीले संविधान की श्रेणी में आते हैं। खैर, भारत का संविधान कठोर है या लचीला, ये एक विवाद का विषय है। कुछ लोग मानते हैं कि भारत का संविधान कठोर और लचीलेपन का समन्वय है, और जब हम इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे तो और आसानी से इस बात को क्लियर पर कर पाएंगे। अगला वर्गीकरण समझते हैं। अगला वर्गीकरण है राजनीतिक प्रवृत्ति के आधार पर संविधान। तो संविधान का राजनीतिक प्रवृत्ति के आधार पर भी दो भाग होते हैं, एकात्मक संविधान और संघात्मक संविधान। अब एकात्मक संविधान और संघात्मक संविधान क्या होता है? देखिए, जब किसी देश के लिए केवल एक शासन की इकाई बनाई जाए और उसी के लिए संविधान में प्रावधानों का वर्णन हो, तो ऐसे संविधान को हम कहेंगे एकात्मक संविधान। मतलब पूरा देश एक ही सरकार से, एक ही इकाई से चल रहा हो तो उसे कहेंगे एकात्मक संविधान। दूसरा, संघात्मक संविधान क्या होता है? तो जब किसी देश में शासन की एक बड़ी इकाई हो और उसके साथ अलग अलग छोटी-छोटी इकाइयां भी हो और उनको भी संविधान में जगह दी गई हो, संविधान में उनका वर्णन हो, संविधान में उनकी शक्तियों का वर्णन हो, उनके अधिकारों का वर्णन हो और साथ में बड़ी इकाई के अधिकारों शक्तियों का भी वर्णन हो। अर्थात जब किसी संविधान में शासन की एक बड़ी इकाई केंद्र और अन्य छोटी-छोटी इकाई जैसे राज्य का भी वर्णन होता है तो उसे हम संघात्मक शासन व्यवस्था या संघात्मक संविधान कहते हैं।
इस प्रकार दो प्रकार के संविधान होते हैं, एकात्मक और संघात्मक। एकात्मक के उदाहरण आप याद कर सकते हैं ब्रिटेन, एकात्मक का बेस्ट उदाहरण है, और संघात्मक शासन व्यवस्था के उदाहरण आप याद कर सकते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया। ये सभी देश एकात्मक के स्थान पर संघात्मकता को प्रधानता देते हैं। इस प्रकार संविधान के जो प्रकार हैं वो चार होते हैं, या चार अलग-अलग प्रकार से इसको वर्गीकृत किया जा सकता है। संविधान के जो चार प्रकार हैं वो अभी हमने समझे कि संविधान को चार अलग-अलग प्रकारों से, जैसे निर्मित या लिखित, निर्मित या विकसित प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, जैसे उत्पत्ति या प्रथा परंपराओं के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है, संविधान को परिवर्तनशीलता के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है, संविधान को राजनीतिक प्रवृत्ति के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है। ऐसे विश्व में अलग-अलग प्रकार से संविधानों का वर्गीकरण मिलता है। अब हम जब भारत के संविधान की बात करेंगे तो वहाँ विशेषताओं में ये बातें पढ़ेंगे कि भारत का संविधान इनमें से किन श्रेणियों में आता है। हमने अभी पढ़ा कि भारत के संविधान को या विश्व के संविधानों को किन-किन प्रकार से वर्गीकृत या बांटा जा सकता है, उसका वर्गीकरण किया जा सकता है। और यही सामान्यतः परीक्षा में आने जैसे प्रश्न होते हैं कि भारत का संविधान है कठोर, लचीला, कठोर और लचीलेपन का समन्वय, इनमें से कोई नहीं। तो आगे जब हम भारत के संविधान की बात करेंगे तो ये पॉइंट पे फोकस करेंगे, लेकिन परिभाषिक रूप में उसके उदाहरण के आधार पर भी प्रश्न बनते हैं जो आपको याद रखते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं कि विश्व में जो संविधान का, संविधान की व्यवस्था है या विश्व में कैसे कैसे दुनिया, देशों में कैसे कैसे संविधान पाए जाते हैं, कैसे कैसे संविधान हैं, इस बात पर फोकस करते हैं। देखिए, दुनिया के हर देश के पास अपना एक संविधान है, चाहे वह लिखित रूप में हो या चाहे वह अलिखित रूप में हो, और अपनी ही भाषा में उन देशों ने अपने अपने संविधान का नाम दिया हुआ है। जैसे जर्मनी के संविधान को वाइमर कहा जाता है। यहाँ संविधान लगाने की आवश्यकता नहीं है, वाइमर माने अपने आप में, वाइमर माने जर्मनी का संविधान। कुछ लोग वाइमर संविधान भी कहते हैं, तो ये संविधान का नाम है। तो जर्मनी के संविधान का नाम हुआ वाइमर संविधान। ऐसे आयरलैंड के संविधान का नाम हुआ ल्यूरेट्स द हिरन, ये उनकी आम भाषा में लिखा हुआ शब्द है, इसे आयरिश संविधान भी कहा जाता है, ये उनकी भाषा में नाम है। साथ में पाकिस्तान, तो पाकिस्तान में भी अपने देश में संविधान का नाम है। पाकिस्तान के संविधान को दस्तूर पाकिस्तान या आईन पाकिस्तान कहा जाता है। श्रीलंका के संविधान को सोलबरी संविधान कहा जाता है। तो सोलबरी संविधान किस देश का है? श्रीलंका का है। ये सीधे फैक्चुअल प्रश्न है जो फैक्चुअल फॉर्मेट में आ सकते हैं, या हो सकता है कठिन प्रश्न बनाने हो तो जोड़ी बनाने के लिए दिया जाए।
ऐसे ही जापान के संविधान को शेवा संविधान या शोवा संविधान या फिर मार्क आर्थर कहते हैं। संविधान का नाम है ये मार्क आर्थर। अगर मार्क आर्थर शब्द यूज किया गया तो अल्टीमेटली इसका अर्थ निकलता है जापान के संविधान की बात की जा रही है। ऐसे ही भारत के संविधान का नाम क्या है? तो भारत के संविधान का सामान्य नाम है भारत का संविधान। अभी हमने एक बुक देखी थी जिसपे लिखा था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, वो भारत के संविधान का नाम है। ऐसे विश्व में सब देशों के संविधान का नाम होता है, जो कुछ खास थे वो मैंने आपको बताए, बाकी सब देशों के संविधान के नाम सामान्य हैं। जैसे अमेरिका के संविधान का नाम अमेरिका का संविधान हुआ, कनाडा के संविधान का नाम कनाडा का संविधान हुआ। ऐसे सब देशों में अपने अपने संविधान के नाम हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं कि विश्व के जो संविधान हैं उनकी स्थापना कब हुई। तो सबसे महत्वपूर्ण अमेरिका की बात की जाए, अमेरिका का जो संविधान है वो सत्रह सौ सत्तासी में बनाया गया था या बनना शुरू हुआ था और इसको लागू किया गया था 1789 में। ये प्रश्न बड़ा कंफ्यूज करने वाला प्रश्न है, कभी-कभी दोनों ऑप्शन में होते हैं कि 1787 भी हो और 89 भी हो, तो आपको प्रश्न सामान्यतः पढ़ना पड़ेगा अच्छे से कि वो पूछना क्या चाह रहा है, वो संविधान बनने की बात कर रहा है या लागू होने की बात कर रहा है। तो अमेरिका का जो संविधान है, यूएसए का जो संविधान है, वो 1787 में बना था और 89 में लागू हुआ। चीन के संविधान, चीन में आज तक चार बार संविधान बन चुका है। चीन का पहला संविधान 1954 में बनाया गया था, बाद में जो आने वाली सरकारें थी उसने उनको चेंज किया। 75 में दूसरा संविधान बनाया गया, 78 में तीसरा संविधान बनाया गया और वर्तमान में चाइना में जो संविधान प्रचलन में है, जो व्यवस्था बनाए हुए है, वो 1982 में बनाया गया था। ये लोग, ये बात आप लोग याद रखेंगे, कभी-कभी कुछ पुरानी किताबों में ये फैक्ट भी मिलते हैं, इसलिए कंफ्यूज हो जाता है। जापान का संविधान, तो जापान ने हमारे देश की आज़ादी के समय अपना संविधान बना लिया था। जापान का संविधान 1947 में बना था। अब आप लोग कमेंट करेंगे कि भारत का संविधान कब बना। सब भारत के संविधान की तारीख मैं अभी बताऊंगा आप लोगों को, इसकी प्रक्रिया पे भी हम कुछ बात करेंगे, लेकिन अभी दूसरे देशों के संविधान की बात की जा रही है, उस पर फोकस करते हैं। बांग्लादेश का जो संविधान है वो हमें पता है कि बांग्लादेश कब बना देश के रूप में। 1971 में बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग होकर बना था और इसका संविधान 1972 में बना। भूटान, भूटान का संविधान भी नया-नया संविधान है, 2008 में बनाया गया। म्यांमार, म्यांमार में अभी तक तीन बार संविधान बन चुका है। देखिए 1935 के अधिनियम से जब भारत से बर्मा को अलग किया तो उसके बाद ये एक देश के रूप में विकसित हुआ और 1947 में पहली बार म्यांमार नाम के देश ने अपने लिए, बर्मा नाम के देश ने अपने लिए एक संविधान बनाया, जो बाद में 1972 के समय चेंज कर दिया गया। 72 में इनका नया संविधान बना और वर्तमान में इनके देश में जो प्रचलन में है वो 2011 का संविधान है और उसका नाम भी म्यांमार का संविधान ही है। और आगे बढ़ते हैं, श्रीलंका का संविधान भारत के साथ ही बना, लगभग लगभग 1948 में श्रीलंका का संविधान बना था।
मालदीव का संविधान 2008 में बना और सबसे नया जो संविधान है विश्व में वो नेपाल का संविधान है। एग्जाम में अगर ये प्रश्न आता है कि विश्व का सबसे नवीनतम संविधान कौन सा है तो उसका आंसर होगा नेपाल। और सबसे पुराना संविधान कौन सा है तो उसका आंसर होगा अमेरिका। विश्व में लिखित रूप में पहला संविधान अमेरिका का बना था और विश्व में अलिखित संविधान जो पहला बना वो ब्रिटेन का बना था। अब यहाँ तीन फैक्ट बन चुके हैं। विश्व का पहला संविधान कौन सा है तो पहला आंसर होगा ब्रिटेन। अगर वो हमसे पूछता है कि विश्व का लिखित संविधान कौन सा है पहला, तो आंसर होगा अमेरिका। और अगर वो हमसे पूछता है कि विश्व का सबसे नवीन संविधान कौन सा है तो वो उसका आंसर होगा नेपाल। इसका एक नया और आंसर हो सकता है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान का जो संविधान है वो 2021 में बना है, लेकिन उसको वैश्विक स्तर पर अभी मान्यता नहीं है, इसलिए आप एग्जाम में इसको आंसर नहीं करेंगे क्योंकि मान्यता प्राप्त नहीं किया है, इसलिए विश्व का सबसे नवीन संविधान आप आज जब एग्जाम में आए तो नेपाल ही आंसर करेंगे। ये हमने विश्व के विभिन्न देशों के संविधानों पर चर्चा की कि किस देश का संविधान कब बना। अब हम आते हैं कि भारत का संविधान कब बना। सब लोगों को पता है कि 1946 में कैबिनेट मिशन के माध्यम से गठित संविधान सभा से भारत का संविधान बनना शुरू हुआ और अंततः यह दो साल ग्यारह महीने और 18 दिन, कितना समय? दो साल ग्यारह माह, लगभग तीन साल 18 दिन की कड़ी मेहनत के बाद संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर को, 26 नवंबर 1949 को बना दिया गया, मतलब स्वीकृत कर लिया गया। लेकिन ये भारत में पूर्णतः लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। तो भारत के संविधान में हम जब आगे इस टॉपिक पे निर्माण की प्रक्रिया की बात करेंगे तो इन सारे साल को, वर्षों को एक बार फिर से रिकॉल करेंगे। अभी फोरे तौर पर याद रखें कि भारत का संविधान जो है वो 1950 में बना था। लेकिन भारत का संविधान जब बना तो एक दिन में तो बन नहीं गया होगा। किसी एक व्यक्ति के मन में ये विचार आया होगा कि ये संविधान बनाया जाना चाहिए, संविधान बनना चाहिए। तो अब हम उसी बात को या उसी प्रक्रिया को समझते हैं कि जब भारत में संविधान बनाया जाने की प्रक्रिया हुई तो पहली बार किस व्यक्ति ने इसको प्रेजेंट किया कि भारत के लिए भी कोई संविधान हो। तो अब हम भारत में संविधान का विचार किसने दिया, कहाँ से स्टेप बाय स्टेप वो विकसित रूप में आया, उस प्रक्रिया पर आते हैं। भारत का जो संविधान है वो सर्वप्रथम कि भारत में एक संविधान हो, ऐसा विचार बाल गंगाधर तिलक द्वारा दिया गया था। तो सर्वप्रथम संविधान सभा का विचार अठारह सौ पंचानवे में बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में स्वराज विधेयक में दिया गया था। ये लोग, ये फैक्ट आप लोग याद रखेंगे कि पहली बार संविधान सभा का विचार, याद रखिएगा संविधान सभा शब्द है, तो पहली बार संविधान सभा का विचार बाल गंगाधर तिलक द्वारा अपने एक विधेयक, स्वराज विधेयक में दिया गया था। और आगे बढ़ते हैं, फिर इसके आगे क्या हुआ? इसके आगे इस बात पर विशेष ध्यान नहीं दिया गया और आगे बढ़ते अंग्रेजी शासन का काल चलते रहा। लेकिन 1922 में गांधी जी ने एक भाषण दिया और उस भाषण में उन्होंने ये बात कही थी, ध्यान रखिएगा, व्यक्तिगत रूप से गांधी जी ने कभी ऐसा नहीं कहा, लेकिन उनके भाषण का एक अंग रहा, एक शब्द या एक लाइन कि भारतीयों का संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होना चाहिए और इसी से 20वीं शताब्दी में भारतीय संविधान बनाने की, होने की बातें शुरू हुई, चर्चा शुरू हुई। तो दो फैक्ट हमने अभी तक पढ़े। पहली बार संविधान सभा का विचार किसने दिया? बाल गंगाधर तिलक ने 1895 में दिया। और 20वीं शताब्दी में संविधान का विचार किसने दिया? तो वो महात्मा गांधी द्वारा दिया गया था और अपने एक भाषण में यह विचार दिया था उन्होंने। कब दिया था? 1922 में दिया था। ये आपको फैक्चुअल डाटा है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। नेहरू रिपोर्ट नाम का एक रिपोर्ट प्रकाशित हुआ उन्नीस सौ उनतीस में और इस रिपोर्ट में प्रथम संविधान निर्माण का प्रयास किया गया था। यह पहली बार संविधान के रूप में इस रिपोर्ट को माना जाता है कि पहली बार लिखित रूप में भारतीयों के लिए कुछ अगर नियम किसी भारतीय ने लिखे या कुछ समूह ने लिखे तो वो नेहरू रिपोर्ट के रूप में थे। यहाँ मोतीलाल नेहरू इस नेहरू रिपोर्ट के अध्यक्ष थे और उन्होंने अंग्रेजों को चैलेंज करते हुए ये एक प्रस्ताव था जिसमें भारतीयों की शासन व्यवस्था कैसी हो, कैसे चलाई जाए, उसके लिए कुछ बिंदु लिखे गए थे जिसे नेहरू रिपोर्ट कहा। आगे हम और चर्चा करेंगे इसकी। तो भारत में पहली बार संविधान निर्माण का प्रयास किसने किया? नेहरू जी द्वारा, मोतीलाल नेहरू द्वारा किया गया उन्नीस सौ उनतीस में। और आगे बढ़ते हैं और धीरे-धीरे इसका विकास होने लगा, बातें होने लगी। तो भारतीयों की ओर से संविधान सभा की सर्वप्रथम मांग कब की गई? अगर आपको एग्जाम में प्रश्न आता है कि भारतीयों द्वारा संविधान सभा की मांग पहली बार कब की गई, तो आंसर होगा 1934 में रांची में स्वराज पार्टी का अधिवेशन हो रहा था और उस अधिवेशन में पहली बार भारत के लिए या भारत के संविधान निर्माण के लिए एक संविधान सभा हो, इसकी मांग की गई थी। और ये पॉइंट हमें याद रखना है, एग्जामिनर कंफ्यूज करने की कोशिश कर सकता है। और आगे बढ़ते हैं, 1934 में ही भारत के एक बहुत बड़े विद्वान एम एन रॉय, नाम याद रखिएगा, ये नाम हमें आगे और पढ़ने में आएगा क्योंकि ये संविधान के सलाहकार रहे हैं। तो 1934 में भारत के प्रसिद्ध विद्वान एम एन राय द्वारा संविधान सभा के गठन का विचार प्रस्तुत किया गया था कि एक ऐसी संविधान सभा हो जो मिल करके विभिन्न देशों का अध्ययन कर संविधान का निर्माण करे, और इन्होंने भी 60 देशों के संविधान का अध्ययन करके भारतीय संविधान का एक प्रारूप तैयार किया। और आगे बढ़ते हैं, 1936 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में संविधान सभा के अर्थ और महत्व की चर्चा की गई। ये सीधे से सीधे परीक्षा में आने जैसे फैक्ट हैं कि भारतीय संविधान सभा के महत्व और अर्थ की चर्चा कब की गई थी या किस कांग्रेस अधिवेशन में की गई थी, तो 1936 के लखनऊ अधिवेशन में पहली बार की गई थी। और आगे बढ़ते हैं, ब्रिटिश सरकार ने इस संविधान सभा की मांग को कब माना, कब स्वीकार किया, तो उस बात उसका लिए उसके लिए हमें याद रखना पड़ेगा 1940 में जब अगस्त प्रस्ताव आया तो पहली बार संविधान सभा की मांग को अंग्रेजों द्वारा या ब्रिटिश सरकार द्वारा स्वीकार किया गया था। 1940 में आने वाले अगस्त प्रस्ताव में अंग्रेजों ने यह स्वीकार कर लिया कि हाँ, हम भारतीयों के लिए एक संविधान सभा का गठन करेंगे। इसे वास्तविक स्वरूप कब दिया गया, तो उसके लिए आपको एक फैक्ट और याद ना रखना पड़ेगा कि क्रिप्स मिशन नाम का एक मिशन भारत में लाया गया, एक योजना भारत में लाई गई 1942 में, और उसमें अंग्रेजों ने कहा, भारतीयों के समक्ष एक प्रस्ताव रखा कि भारत युद्ध की समाप्ति के पश्चात, कौन सा युद्ध, द्वितीय world war, second world war के समाप्त हो जाने के बाद भारतीयों के लिए एक ऐसी संविधान सभा या ऐसी निर्वाचित संविधान सभा का निर्माण करेंगे जो खुद देश के लिए अपना संविधान बनाएगी। खैर, इसे स्वीकार नहीं किया गया था, वो अलग बात है, लेकिन अंग्रेजों द्वारा ये प्रस्ताव भारतीयों को 1942 में क्रिप्स मिशन के माध्यम से भेजा गया था। इसके बारे में और कुछ फैक्ट हैं, पढ़ लेते हैं। जैसे मुस्लिम लीग ने कभी भी संविधान सभा का समर्थन नहीं किया, उसने विरोध किया, लेकिन जब उसकी कुछ मांगे पूरी कर दी गई तो मुस्लिम लीग संविधान सभा में शामिल हुई। याद रखिएगा, मुस्लिम लीग प्रारंभ में संविधान सभा का विरोध करती थी, लेकिन बाद में उनको पर्याप्त प्रतिनिधित्व मिलने पर वो शामिल हो गए। अंबेडकर जी भी इस विचार से सहमत नहीं थे। अंबेडकर जी भी नहीं चाहते थे कि भारत में कोई संविधान बने। उनका विचार था कि भारत के लिए एक संविधान सभा की आवश्यकता ही नहीं है। जो भारत में 1935 का अधिनियम है, इसी में कुछ संशोधन कर दिए जाएं और भारत की व्यवस्था को आगे बढ़ा दिया जाए और यही भारत का संविधान बन जाएगा। लेकिन कुछ समय बाद वो आम सहमति या इस उदारता से अलग हटकर खुद इनिशिएटिव लेकर भारत के संविधान सभा में शामिल हुए और उन्होंने संविधान बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसलिए इन्हें आधुनिक मनु या भारतीय संविधान का जनक कहा जाने लगा। इनका योगदान इतना ज़्यादा था संविधान बनाने में कि उन्हें जनक कहा गया। ठीक है, आज के इस लेक्चर में हमने पढ़ा कि भारत का संविधान या विश्व में संविधान का क्या कॉन्सेप्ट है। हमने पढ़ा कि संविधान का क्या महत्व होता है, संविधान का विकास किस प्रक्रिया से चलकर हुआ, और विश्व में संविधानों के नाम क्या हैं, विश्व में संविधान कितने प्रकार के होते हैं। साथ में हमने समझा कि भारत का संविधान जो है उसका विचार कैसे आया, संविधान सभा का विचार पहली बार किसने दिया, अंग्रेजों ने इस बात को कैसे स्वीकार किया। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी के, इसी को आगे बढ़ाते हुए समझेंगे कि संविधान निर्माण की प्रक्रिया क्या थी, संविधान निर्माण की जो प्रक्रिया थी उसमें संविधान सभा का क्या रोल था और किन विभिन्न चरणों के साथ ये संविधान बना। तो नेक्स्ट लेक्चर, अ, जल्दी ही अपलोड किया जाएगा जिसमें हम संविधान निर्माण की प्रक्रिया और संविधान की और डिटेल फैक्ट्स के साथ में आपके सामने उपस्थित होंगे। Thank you.